हेलो स्टूडेंट्स, class 10th के maths के फर्स्ट chapter में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम लोग फर्स्ट chapter का NCERT का थर्ड exercise सॉल्व करेंगे। तो मेरा नाम है आकाश सिंह और आप देख रहे हैं हमारा channel Epsilon. तो चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट Question है prove that root five is an irrational number. तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जब हमें इरेशनल नंबर प्रूफ करना रहता है तो हम लोग कंट्राडिक्शन मेथड यूज़ करते हैं। जैसे हमें दिखाना है रूट फाइव क्या है, एक इरेशनल नंबर, तो हम लोग उल्टा मान लेंगे। हम लोग मान लेंगे कि रूट फाइव एक रैशनल नंबर है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, let root five is a rational number, root five is a rational number. हम लोग रूट फाइव को क्या मान लेंगे, एक रैशनल नंबर मान लेंगे। अब आप लोग जानते हैं कि किसी भी रैशनल नंबर को हम लोग p बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो एक्चुअली मैं रूट फाइव को लिख सकता हूँ p बाई क्यू के फॉर्म में। P और q क्या होने चाहिए मेरे, integers, p and q are integers, और q जो है वो जीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए, और p एंड q क्या होने चाहिए आपस में, co prime, p and q are co prime. ये कंडीशन था रैशनल नंबर के ऊपर। उम्मीद करता हूँ आपने जरूर पढ़ा होगा कि जब भी हम लोग रूट फाइव को रैशनल नंबर मानेंगे तो उसे p बाई क्यू के फॉर्म में लिख पाएंगे। P और q integers होने चाहिए, नीचे वाला जीरो नहीं होना चाहिए और दोनों आपस में को प्राइम होने चाहिए। को प्राइम मतलब होता है कि ये दोनों के बीच में कुछ भी कॉमन ना हो, वन के अलावा p एंड q के बीच में कुछ भी कॉमन ना हो। ठीक है, को प्राइम मतलब होता है p और q के बीच में कुछ भी कॉमन ना हो। ठीक है, तो रूट फाइव को मैंने p बाई क्यू मान लिया। अब मैं क्या करूँगा, स्क्वायर करूँगा दोनों साइड, स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों ही साइड स्क्वायर करूँगा। ठीक है, तो रूट फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, p बाई क्यू का स्क्वायर हो जाएगा। रूट फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा, five, p square by q square हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से देखिए क्यू स्क्वायर को मैं फाइव में मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, तो हो जाएगा five q square is equal to P square. ठीक है, मैं इसे उल्टा करके लिख दूँ तो ये हो जाएगा P square is equal to five q square, है ना। तो इसका मतलब क्या है, P square is equal to five q square है, इसका मतलब क्या है, जैसे अगर लिखा रहता है a is equal to B q, ठीक है, इस लाइन का मतलब होता है कि जो b है ना वो a को डिवाइड कर रहा है, b डिवाइड से। अगर इस तरह से लिखा हुआ है a is equal to B q, तो इसका मतलब होता है b जो है वो a को डिवाइड कर रहा है। सपोज करिए, एग्जाम्पल से सपोज कर लीजिए, जैसे 15 is equal to हम लोग लिखते हैं फाइव इंटू थ्री, वही a is equal to B q, तो इसका मतलब मैं ये नहीं कह सकता हूँ five divides fifteen, five divides fifteen, आप थ्री डिवाइड फिफ्टीन भी लिख सकते हैं। मतलब जब भी इस तरह लिखा रहेगा A is equal to B Q, तो बी भी ए को डिवाइड कर रहा होगा, क्यू भी ए को डिवाइड कर रहा होगा, ठीक है। तो एक्चुअली देखिए उसी टाइप तो लिखा है, ये देखिए कुछ इसी तरह नहीं है, A is equal to B Q है ना, ठीक है। मैं एम मान लेता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो। A is equal to B M, तो मैं ऐसे लिख नहीं सकता हूँ बी डिवाइड से, बी मतलब फाइव, तो यहाँ से क्या जाएगा five divides, five divides P square, यानी ये जो फाइव है वो पी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा होगा, ऑब्वियस सी बात है। अगर फाइव पी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा होगा तो five divides P also, five divides P also, ठीक है। फाइव जो है वो पी को भी डिवाइड करेगा, तो ये लाइन हमें मिली बहुत इंपॉर्टेंट, फाइव जो है वो पी को डिवाइड कर रहा है, ठीक। अब हम लोग देखिए क्या करेंगे, अब हम लोग पी के जगह लिखेंगे फाइव आर, पी के जगह लिखेंगे फाइव आर, तो देखते हैं क्या हो जाएगा। पी के जगह मुझे लिखना था फाइव आर, तो ये जाएगा फाइव आर का whole square is equal to five Q square, five R का स्क्वायर मतलब twenty five R square is equal to five Q square, ठीक है। फाइव ट्वेंटी फाइव को काट देगा कितने बार में, फाइव बार में, तो ये जाएगा five R square is equal to Q square. अरे भाई ये फाइव ट्वेंटी फाइव को डिवाइड कर देगा तो क्या जाएगा five R square is equal to Q square. फिर से देखिए कुछ इस टाइप का मिल गया कि नहीं, Q square is equal to five R square, मतलब वही A is equal to B Q, A is equal to B Q type मिल गया कि नहीं मिल गया। इसका मतलब फिर से five divides, five divides Q square, तो अगर फाइव क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा होगा इसका मतलब five divides Q also, five divides Q also, ठीक है। मतलब हमें क्या मिला कि फाइव जो है वो पी को भी डिवाइड कर रहा है, फाइव क्यू को भी डिवाइड कर रहा है, five divides P and five divides Q. लेकिन पी और क्यू तो को प्राइम थे, मतलब पी और क्यू के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं था, लेकिन हमें क्या मिल रहा है five divides P, five divides Q, इसका मतलब फाइव कॉमन होगा, ठीक है। इसका मतलब फाइव कॉमन है, लिखेंगे हम लोग फाइव इज कॉमन फैक्टर, पाँच दोनों को डिवाइड कर रहा है ना, इसका मतलब फाइव क्या होगा common factor, common factor of P and Q. इसका मतलब P and Q are not coprime, P and Q are not coprime. Coprime होते तो कॉमन कैसे होता, नॉट को प्राइम। लेकिन हमने शुरुआत में क्या माना था, P and Q are coprime, इसका मतलब मुझे क्या मिल गया, कंट्राडिक्शन। कंट्राडिक्शन यानी जो मैंने माना था वो गलत है। कंट्राडिक्शन मतलब जो मैंने माना था शुरुआत में root five is a rational number, वो गलत है। गलत है इसका मतलब क्या होगा, रूट फाइव इज इरेशनल।
और यही तो हमें प्रूफ करना था। ठीक है, तो एक बार फिर से देख लेते हैं क्या किया मैंने। मैंने कंट्राडिक्शन मेथड यूज़ किया। मैंने क्या मान लिया कि रूट फाइव क्या है, एक रैशनल नंबर। तो मैं जानता हूँ कि किसी भी रैशनल नंबर को p बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है। तो अगर रूट फाइव एक रैशनल नंबर है तो रूट फाइव को p बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं। P और q इंटीजर्स होने चाहिए, q जीरो नहीं होना चाहिए, और p और q को प्राइम होने चाहिए, p और q को प्राइम होने चाहिए। फिर मैंने दोनों साइड स्क्वायर किया तो रूट फाइव का स्क्वायर फाइव हो जाता है, p square by q square आ गया, क्यू स्क्वायर को फाइव में मल्टीप्लाई कर दिया तो five q square is equal to p square. फिर हमें मिला p square is equal to five q square. तो ये कुछ a is equal to b q type है, तो इसका मतलब फाइव जो है पी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा होगा, तो वही मैंने लिखा फाइव डिवाइड्स पी स्क्वायर। अगर फाइव पी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है इसका मतलब फाइव पी को भी डिवाइड करेगा। तो ये हमें लाइन मिली जो कि इंपॉर्टेंट थी, फाइव डिवाइड्स पी। ठीक है, उसके बाद मैंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम किया कि मैंने p को मान लिया कि ये फाइव टाइम्स आर के इक्वल है। P को मैंने मान लिया कि ये फाइव टाइम्स आर के इक्वल है। ठीक है, P को मैंने क्या मान लिया, फाइव टाइम्स आर के इक्वल है। फिर मैंने P की जगह फाइव आर रख दिया, फाइव आर का square is equal to five q square. Finally मुझे मिला कि q square is equal to five r square, यानी a is equal to b q type. इसका मतलब फिर से फाइव जो है वो क्यू स्क्वायर को डिवाइड कर रहा होगा, फाइव डिवाइड्स क्यू स्क्वायर, इसका मतलब फाइव डिवाइड्स क्यू ऑल्सो। तो दो लाइन मिली, five divides p, five divides q, five divides p and five divides q. इसका मतलब five is a common factor, common factor of p and q. तो इसका मतलब p and q are not coprime. अरे भाई फाइव कॉमन फैक्टर है ना पी और क्यू का, तो पी और क्यू को प्राइम कैसे हो सकता है? अगर को प्राइम नहीं है, लेकिन हमने शुरुआत में माना था कि पी और क्यू आर को प्राइम, तो हमें कंट्राडिक्शन मिला। अगर कंट्राडिक्शन मिला इसका मतलब मैंने जो माना था वो गलत है, यानी रूट फाइव एक इरेशनल नंबर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है prove that three plus two root five is irrational. तो भी बड़ा आसान सा क्वेश्चन है, सेम प्रोसीजर। हम लोग क्या मानेंगे, हम लोग मानेंगे कि let three plus two root five is rational. Contradiction method का यूज़ करेंगे, हम लोग मान लेंगे कि ये नंबर रैशनल है, रैशनल है तो इसे पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, three plus two root five is equal to p by q, है ना। ऐसा कर सकते हैं नहीं? बिल्कुल कर सकते हैं। P and Q are integers, P and Q are integers, ठीक है। क्यू जीरो नहीं होना चाहिए, Q is not equal to zero, and सबसे main condition P and Q are coprime. चिंता ना करिए, क्वेश्चन बड़ा नहीं है।
P and Q are coprime. Coprime मतलब होता है दोनों के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है, ठीक है, यानी दोनों के पास कॉमन फैक्टर नहीं है। अब थ्री को मैं उस साइड भेज सकता हूँ तो क्या जाएगा, two root five is equal to P by Q minus three, ठीक है। थ्री को मैं थ्री बाई वन लिख सकता हूँ और इसे सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करते हैं, इस वन को पी में मल्टीप्लाई करते हैं तो पी हो जाएगा, इस क्यू को थ्री में मल्टीप्लाई करते हैं तो माइनस थ्री क्यू, डिनोमिनेटर लिखने के लिए इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं तो क्यू आएगा, ठीक है। Two root five is equal to P minus three Q by Q, इस टू को मैं चाहूँ तो क्यू में मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, है ना, ऊपर है उधर जाएगा तो नीचे चला आएगा, तो ये जाएगा root five is equal to P minus three Q by two Q, है ना। अच्छा, रूट फाइव क्या है, अभी हमने देखा रूट फाइव एक इरेशनल नंबर होता है, तो रूट फाइव एक इरेशनल नंबर है, तो irrational number is equal to ये पूरा क्वांटिटी क्या एक रेशनल नंबर नहीं होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि ऊपर भी एक इंटीजर आएगा, नीचे भी एक इंटीजर आएगा, ऊपर भी एक इंटीजर आएगा, नीचे भी एक इंटीजर आएगा, ठीक है। तो एक्चुअली ये समझिए कुछ ऐसा है, P dash by Q dash, है ना, फ्रैक्शन के फॉर्म में है कि नहीं ये वाला पार्ट आर एच एस वाला। तो बेसिकली जब फ्रैक्शन के फॉर्म में होता है तो वो नंबर एक रेशनल नंबर होता है, तो मतलब कह सकता हूँ ये राइट हैंड साइड वाला रेशनल है। तो ध्यान से देखिए, लेफ्ट हैंड में इरेशनल है, राइट हैंड में रेशनल है, तो क्या इरेशनल नंबर बराबर रेशनल हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। यानी हमें क्या मिलेगा, कंट्राडिक्शन। ऐसा नहीं हो सकता कि इरेशनल नंबर रेशनल नंबर के बराबर हो जाए। तो हमें क्या मिला, कंट्राडिक्शन। कंट्राडिक्शन मतलब जो हमने माना था वो गलत है, तो इसका मतलब three plus two root five is irrational, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके बोर्ड के लिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, prove that the following are irrationals. तो पहला पार्ट है कि हमें प्रूफ करना है one by root two is irrational. तो हम लोग क्या मान लेंगे, let one by root two is rational. हम लोग वन बाई रूट टू को रैशनल नंबर मान लेंगे, ठीक है। अगर रैशनल नंबर है तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ, root two is equal to P by Q, बिल्कुल लिख सकता हूँ। अब आप लोगों ने रैशनलाइजेशन पढ़ा होगा, रूट टू को मैं रैशनलाइज करूँगा, ऊपर नीचे रूट टू से मल्टीप्लाई करूँगा, ठीक आ जाएगा P by Q. Root two one में मल्टीप्लाई होगा तो root two, root two root two multiply होंगे तो टू हो जाएगा, ठीक है। इस टू को मैं चाहूँ तो पी में मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, तो root two is equal to two P by Q हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, लेफ्ट हैंड में रूट टू है और रूट टू एक इरेशनल नंबर होता है, ऐसा आपने थ्योरम में पढ़ा होगा। तो ये एक इरेशनल नंबर है, तो मैं लिखूंगा irrational number, irrational is equal to two P by Q एक रेशनल होगा, क्योंकि एक्चुअली ये अभी भी फ्रैक्शन के फॉर्म में है।
तो राइट हैंड साइड में फ्रैक्शन है तो यानी एक रैशनल नंबर है, तो फिर से वही चीज़ मिला, रैशनल बराबर इररेशनल, इररेशनल बराबर रैशनल। हमें क्या मिला, इररेशनल बराबर रैशनल, ठीक है। तो ये फिर से हमें मिल गया कंट्राडिक्शन, क्योंकि इररेशनल नंबर कभी रैशनल नंबर के बराबर नहीं हो सकता है, तो हमें मिला क्या, कंट्राडिक्शन। कंट्राडिक्शन है, इसका मतलब वन बाई रूट टू एक इररेशनल है, one by root two is irrational. देख सकते हैं कितना आसान क्वेश्चन था। नेक्स्ट है सेवन रूट फाइव, तो हम लोग फिर से वही करेंगे, let seven root five is rational. अगर ये रैशनल है तो मैं इसे पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख पाऊंगा, seven root five is equal to P by Q. P by Q पे वही सेम कंडीशन है, पी और क्यू इंटीजर्स होने चाहिए, क्यू जीरो नहीं होना चाहिए और पी और क्यू को प्राइम होना चाहिए। उम्मीद करता हूँ ये आप लोग खुद से लिख लेंगे। इस सेवन को मैं क्या क्यू में मल्टीप्लाई कर सकता हूँ क्या? बिल्कुल कर सकता हूँ। तो ये जाएगा root five is equal to P by seven Q, ठीक है। तो फिर से भाई लेफ्ट हैंड में इरेशनल नंबर आ गया, लेफ्ट हैंड में इरेशनल नंबर आ गया is equal to P by seven Q. ये एक फ्रैक्शन है और फ्रैक्शन नंबर हमेशा एक रैशनल नंबर होते हैं, तो राइट हैंड साइड में रैशनल नंबर आ गया, रैशनल नंबर। क्या इरेशनल नंबर बराबर रैशनल नंबर हो सकता है? नहीं हो सकता, यानी हमें फिर से मिला कंट्राडिक्शन, कंट्राडिक्शन हमें मिल गया। कंट्राडिक्शन मतलब सेवन रूट फाइव एक इरेशनल नंबर है, तो seven root five is irrational, ठीक है, रैशनल नहीं है, इरेशनल है। नेक्स्ट है सिक्स प्लस रूट टू, फिर से भाई let six plus root two is rational, rational है तो मैं इसे पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकता हूँ, six plus root two is equal to P by Q, ठीक है। सिक्स को उधर भेज दीजिए तो क्या जाएगा, root two is equal to P by Q minus six, अरे भाई प्लस में उधर जाएगा माइनस में जाएगा। सिक्स को मैं सिक्स बाई वन लिख सकता हूँ, इस वन को पी में मल्टीप्लाई कर देंगे तो पी ही रहेगा, बीच में माइनस, क्यू को सिक्स में मल्टीप्लाई कर देंगे तो सिक्स क्यू हो जाएगा, divided by Q into one करेंगे तो क्यू आएगा, ठीक है। रूट टू एक इरेशनल नंबर है, ऐसा आपने थ्योरम में पढ़ा होगा, तो मैं लिख दूंगा उसके नीचे इरेशनल नंबर। ये एक फ्रैक्शन है और फ्रैक्शन हमेशा रैशनल नंबर होते हैं, तो ये जाएगा रैशनल। तो क्या इरेशनल बराबर रैशनल हो सकता है? नहीं हो सकता, यानी कंट्राडिक्शन। अब कंट्राडिक्शन है, इसका मतलब सिक्स प्लस रूट टू क्या है, इरेशनल, इसका इंप्लाई करेगा six plus root two is irrational, ठीक है। देख सकते हैं कितना आसान है ये। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग फोर्थ एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे इस चैप्टर का, जो कि आपके बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। तो तब तक के लिए गुड बाय।